Hello everyone, welcome to OnlyIAS. Date है आज की 12 September 2020 और स्वागत है आपका Prelim Booster News Discussion में। सबसे पहला आर्टिकल प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में प्राइम मिनिस्टर ने प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना को डिजिटली लॉन्च किया और साथ ही साथ ई गोपाला ऐप को भी इनागुरेट किया। नाम से बिल्कुल साफ पता चल रहा है कि ई गोपाला ऐप पशुपालन से संबंधित है, मतलब कि एनिमल रियरिंग से संबंधित है। इसमें वो सभी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी जिससे हमें पशुपालन में हेल्प मिल सके, जैसे कि जानवरों को कब खिलाना चाहिए, कितना खिलाना चाहिए, क्या चीज़ें खिलाना चाहिए, ये सभी इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। बात करें प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना की, तो ये आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत का एक फ्लैगशिप स्कीम है जिसका मेजर फोकस फिशरीज सेक्टर के सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर होगा। अगर आपसे कोई पूछता है कि इसकी नोडल मिनिस्ट्री क्या होगी, तो आप बताइए कि nodal ministry ministry of animal husbandry, dairying and fisheries होगी। बात करें मत्स्य संपदा योजना का मेन एम क्या होगा, तो 2024-25 तक आते आते हमें फिश प्रोडक्शन में 70 लाख टन का एडिशनल प्रोडक्शन चाहिए। साथ ही साथ हमारा जो एक्सपोर्ट है फिशरीज सेक्टर का, उसमें जितनी भी अर्निंग होती है उसको हमें 1 लाख करोड़ रुपए तक पहुंचाना है। जितने भी हमारे फिशरमैन हैं, हमारे फिश फार्मर्स हैं, उनके इनकम को डबल करना है। अभी तक पोस्ट हार्वेस्ट लॉस होते थे। फिश जो है ना वो एक पेरिशेबल आइटम है, बहुत जल्दी खराब हो जाता है, ठीक है। तो इसमें जो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस होता है वो आज के टाइम पर 20 से 25% तक का है। इसको 2024-25 तक आते आते घटा के 10% तक करना है, मतलब 10% तक पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस को बनाना है। साथ ही साथ हमें खूब सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट करना है। अप्रॉक्सीमेटली 55 लाख डायरेक्ट और indirect gainful employment opportunities generate करेंगे। यही सिंपल फिशरीज सेक्टर में या फिर जो भी इसके साथ के लगे हुए एलीड एक्टिविटीज होते हैं उनमें। साथ ही साथ आने वाले 5 सालों में, मतलब कि फाइनेंशियल ईयर 2020-21 से लेके फाइनेंशियल ईयर 2024-25 तक हम लगभग लगभग 20,050 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट इस फिशरीज सेक्टर में करेंगे। इसके दो कंपोनेंट हैं। सबसे पहला सेंट्रल सेक्टर स्कीम के अंतर्गत आएगा। सेंट्रल सेक्टर स्कीम वैसी स्कीम होती है जिसमें 100% पैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के लगते हैं, और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम वो होती है जिसको इम्प्लीमेंट स्टेट्स करते हैं, लेकिन जो इसमें फाइनेंशियल बर्डन होता है वो सेंटर और स्टेट दोनों बांट लेते हैं। कभी ये 50-50% के शेयर होते हैं, कभी-कभी 70-30% या फिर 75-25% के शेयर होते हैं। कभी-कभी हिली एरियाज या फिर नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स के लिए नाइन्टी टू टेन का रेशियो भी होता है कि 90% जो भी फंडिंग आएगी या फिर जो भी इन्वेस्टमेंट होगा इन स्कीम्स में वो सेंटर गवर्नमेंट देगी और जो 10% होगा वो स्टेट गवर्नमेंट देती है। तो इस प्रकार से ये दोनों कंपोनेंट में मत्स्य संपदा योजना देखा जा सकता है।
प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के कुछ और भी सिग्निफिकेंट फीचर्स हैं, जैसे कि हम यहाँ पर क्लस्टर या एरिया बेस्ड अप्रोच लगाएंगे, मतलब कि किसी एक पर्टिकुलर एरिया की बात कर लेंगे और उस एरिया में बैकवर्ड और फॉरवर्ड लिंकेज को क्लब करेंगे, उससे जोड़ देंगे। मतलब कि जो भी फिशरमैन होंगे वो डायरेक्टली किसी आउटपुट में, जैसे कि फिश से संबंधित कोई भी अगर फूड प्रोडक्ट्स बनते हैं तो उनको डेवलप करना, इस तरीके से बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेज क्रिएट करेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर सीवीड कल्टीवेशन, ये आप देख सकते हैं फोटो में, या फिर ऑर्नामेंटल फिश कल्टीवेशन के लिए भी एम्प्लॉयमेंट जनरेट किया जाएगा। सीवीड कल्टीवेशन आप यहाँ पर देख ही रहे हैं। ऑर्नामेंटल फिश कल्टीवेशन में क्या होता है कि जो ऐसी सुंदर सुंदर मछलियाँ होती हैं जिनको हम पालते हैं, घर में लेके आते हैं, उसको ऑर्नामेंटल फिश कल्टीवेशन बोलते हैं। तो इनका भी, इनके थ्रू भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन की बात की जाएगी। अगला आर्टिकल हमारा सरोद पोर्ट्स से रिलेटेड है। सरोद का फुल फॉर्म है society for affordable redressal of disputes ports. नाम से बिल्कुल साफ-साफ पता चल गया कि भाई अगर दो कंपनीज के बीच में कोई भी डिस्प्यूट होता है तो उसको रिजॉल्व करने के लिए सरोद पोर्ट्स के अंदर में एक टीम का निर्माण किया जाएगा। ये टीम जो है ये आर्बिट्रेटर का काम करेगी। आर्बिट्रेटर्स जो होते हैं वो बिचौलिए होते हैं दो कंपनीज के बीच में, या फिर किसी सरकारी संस्था या फिर दो सरकारी संस्था के बीच में कुछ भी अगर ऐसा होता है, गवर्नमेंटल नॉन गवर्नमेंटल कोई भी हो, अगर इनके बीच में कोई भी डिस्प्यूट होता है तो ये आर्बिट्रेटर का काम करके इनके डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व करने का काम करेगी। इससे फ़ायदा क्या होगा? बहुत फ़ायदे हैं। मान लीजिए कि कोई यहाँ पर पोर्ट प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करना चाहता है तो उसके लिए ये काफ़ी आसान रहेगा कि भाई आगे चल के अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो यहाँ पर सरोद पोर्ट्स का निर्माण पहले ही कर दिया गया है, इसके थ्रू हमें जल्दी से डिस्प्यूट्स को हम रिजॉल्व कर सकते हैं और पोर्ट सेक्टर जो है वो इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली दिखेगा। फिर इस सरोद पोर्ट को सोसाइटी रजिस्ट्रेशन एक्ट 1860 के अंतर्गत इसको बनाया गया है। बात करते हैं इसके कॉम्पोजिशन की। जो, जो ये पैनल है ना, ये इंडियन पोर्ट्स एसोसिएशन और Indian private ports and terminal association के द्वारा जो भी मेंबर्स हैं उनका चुनाव किया जाएगा। इसमें सभी प्रकार के डिस्प्यूट्स जो कि मैरीटाइम सेक्टर में आते हैं या फिर किसी पोर्ट से रिलेटेड हैं, या फिर कभी हम कोई भी चीज़ अगर पोर्ट के थ्रू शिप कर रहे हैं एक देश से दूसरे देश में या फिर एक जगह से दूसरे जगह पर, कोई भी पोर्ट ट्रस्ट है, कोई प्राइवेट पोर्ट्स हैं, कोई हार्बर की बात हो रही है, मतलब ऐसे कोई भी अगर डिस्प्यूट्स आते हैं उन सभी के सेटलमेंट के लिए ये सरोद पोर्ट्स का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ये कोई भी ऐसी अथॉरिटी जो कि पोर्ट्स को लाइसेंस देती है, कॉन्ट्रैक्ट देती है, उनसे रिलेटेड भी अगर कोई भी डिस्प्यूट होता है तो वो सब भी सरोद पोर्ट्स के अंदर में रिजॉल्व किया जा सकता है। अगला आर्टिकल हमारा डब्ल्यू एच ओ सीयर से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में थाईलैंड के अंदर में सेवेंटी थर्ड सेशन कंडक्ट किया गया डब्ल्यू एच ओ सीयर का।
सबसे पहली बार जब वर्ल्ड हेल्थ असेंबली 1948 में की गई थी, उसी के अंतर्गत डब्ल्यू एच ओ सीयर का निर्माण हुआ था। बेसिक ऑब्जेक्टिव की अगर हम बात करें तो एपिडेमियोलॉजिकल चैलेंजेस जितने भी आते हैं या फिर डेमोग्राफिक चैलेंजेस जितने आते हैं, उनको एड्रेस करने का काम करती है डब्ल्यू एच ओ सीयर। अब ये एपिडेमियोलॉजिकल चैलेंजेस क्या होते हैं, आप इसके लिए समझिए कि एपिडेमियोलॉजी क्या होता है। तो ये एक प्रकार की साइंटिफिक स्टडी है जिसके अंदर हम लोग आजकल के जैसे महामारी का सिचुएशन है ना, ऐसे कोई भी महामारी का सिचुएशन होता है तो उनके ऊपर हम साइंटिफिक स्टडी कंडक्ट करते हैं, उसी को एपिडेमियोलॉजी बोलते हैं। और इस समय काल में जितने भी चैलेंजेस आते हैं उनको एपिडेमियोलॉजिकल चैलेंजेस बोलते हैं। तो इन सभी चीज़ों को एड्रेस करने का काम डब्ल्यू एच ओ सीयर करती है। बात करें कि साउथ ईस्ट एशिया रीजन में कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं डब्ल्यू एच ओ सीयर के अंदर में, तो आप याद रखना कि India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Myanmar, Thailand, Sri Lanka, Maldives, Indonesia और यहाँ पर ऊपर एक नॉर्थ कोरिया और दूसरा यहाँ पर तिमोर लेस्ते। इतने कंट्रीज हैं जो कि डब्ल्यू एच ओ सीयर के अंतर्गत आते हैं। बात करें कि इनके प्रोग्राम्स कौन से हैं, तो इनके आठ फ्लैगशिप प्रायोरिटीज हैं इन साउथ ईस्ट एशिया रीजन में, जैसे कि मिसल्स और रूबेला को एलिमिनेट कर देना, जितने भी नॉन कम्युनिकेबल डिसीजेस हैं उनको कम करना या प्रिवेंट करना, जो भी हमारा मैटरनल मोर्टेलिटी रेट होता है, अंडर फाइव मोर्टेलिटी रेट होता है या फिर नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट होता है, उनको कम करना। नियोनेटल यहाँ पर जो है, नियोनेटल पीरियड जो होता है वो शिशु के जन्म से 28 दिन तक काउंट किया जाता है। अगर इन 28 दिनों में शिशु की मौत हो जाती है तो उसको नियोनेटल मोर्टेलिटी कहा जाता है। साथ ही साथ ह्यूमन रिसोर्सेज और उनके हेल्थ के लिए जो भी एसेंशियल मेडिसिन्स हैं उनका प्रॉपर यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज है कि नहीं, मेडिसिन्स समय पर उन तक पहुंच पा रही हैं कि नहीं, अवेलेबिलिटी है कि नहीं, इन सब पर भी बात करता है। एंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस डेवलप करने की बात करता है, उनसे, अ, कम्बैट, उनको कम्बैट करने की कोशिश करता है। जितने भी इमरजेंसी सिचुएशन में हमारे रिस्क मैनेजमेंट्स होते हैं उनकी कैपेसिटी कितनी है और आगे कैसे बढ़ाया जा सकता है, उनके ऊपर भी डब्ल्यू एच ओ सीयर बात करता है। और साथ ही साथ टीबी के खत्म करने के लिए जितने भी एक्सेलरेटेड एफर्ट्स हैं उन पर भी ध्यान देता है। और ऐसे जो भी ट्रॉपिकल डिसीज, आप देखोगे कि ये कंट्रीज ट्रॉपिकल रीजन में आ रही है, तो ऐसे ट्रॉपिकल डिसीजेस को हम कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं उनके ऊपर भी चर्चा करता है। अगला आर्टिकल हमारा अक्सा से रिलेटेड है, मतलब कि acquisition and cross service agreement. ये एग्रीमेंट इंडिया और जापान के बीच में हाल फिलहाल में साइन किया गया है। ये एक प्रकार का लॉजिस्टिक एग्रीमेंट है आर्म्ड फोर्सेस के बीच में, मतलब कि आर्म्ड फोर्सेस दोनों देशों की कोऑर्डिनेट कर सकें। किसी भी चीज़ की अगर लॉजिस्टिक सपोर्ट के अंदर कुछ भी कमी लगे, खाने पीने के कुछ कमी आ गया है, तो इन सब जगहों पर सर्विसेज और सप्लाई में बातचीत कर सके, एक दूसरे को प्रोवाइड कर सके।
इसी तरीके से इंडिया का ऐसा क्रॉस सर्विस एग्रीमेंट बहुत सारे दूसरे देशों के साथ भी है, जैसे कि यूएसए, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, ओमान और सिंगापुर। इसमें एक बात का ध्यान देना ये होता है कि इसमें कभी भी आर्म्स और एम्यूनिशंस की सप्लाई की बात नहीं होती है। इसमें सिंपल आर्म्ड फोर्सेस हैं तो उनका खाने पीने का ध्यान देना, ट्रांसपोर्टेशन के लिए या कभी किसी को एयरलिफ्ट करना है, पेट्रोल की कमी हो गई किसी को पास, या फिर क्लोथिंग से रिलेटेड, कम्युनिकेशन में, मेडिकल सर्विसेज में, ऐसे जो हमारे आर्म्स और एम्यूनिशन से रिलेटेड नहीं है, मतलब लड़ाई झगड़े से बात नहीं हो रही है, बस हम मैरीटाइम कोऑपरेशन को चलते या फिर हम कुछ नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट करना चाहते हैं, उन सभी टाइम पीरियड में अगर कोई भी हेल्प की डिमांड की जाएगी सामने वाले देश के द्वारा, तो जिन दो देशों के बीच में ऐसे एग्रीमेंट साइन होते हैं वो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। मतलब कि बायलैटरल ट्रेनिंग एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वहाँ पर जाएंगे। अगर मान लो यूएन पीस कीपिंग ऑपरेशंस हैं तो वहाँ पर दोनों कन्वर्ज होकर अपना डिसीजन देंगे। इंटरनेशनल रिलीफ की बात होती है ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड्स पर, तो वहाँ पर अपने म्यूचुअली एग्रीड एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करेंगे। Acquisition and cross servicing agreement का ड्यूरेशन आगे आने वाले 10 साल तक रहेगा, ये फोर्स में रहेगा 10 साल तक। और उसके बाद भी अगर किसी ने मना नहीं किया कि हम इस एग्रीमेंट से अब बाहर आना चाहते हैं, तो ये और 10 साल तक एक्सटेंड हो जाएगा। ठीक है, जैसे कि वो क्रेडिट कार्ड का हम अमेजॉन प्राइम का सब्सक्रिप्शन लेते हैं कि एक महीने का सब्सक्रिप्शन लिया अगर, तो दूसरे महीने में बताना पड़ता है कि भाई सब्सक्रिप्शन नहीं चाहिए, अगर नहीं बताएंगे तो ये अगले महीने भी कंटिन्यू हो जाएगा। उसी तरीके से समझ लो ये एक महीने की जगह 10 साल का एग्रीमेंट है। ठीक है, इंडिया और जापान के बीच में कुछ डिफेंस एक्सरसाइजेज होते हैं जिसका नाम आपको पता होना चाहिए, जैसे कि जिमेक्स एक प्रकार का नेवल एक्सरसाइज है, शिन्यू मैत्री एयरफोर्स एक्सरसाइज है, धर्मा गार्डियन मिलिट्री एक्सरसाइज है, और मालाबार एक्सरसाइज आप सभी को पता है कि यूएस, जापान और इंडिया का ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है। अगला आर्टिकल हमारा P seven heavy drop system से रिलेटेड है। इसमें डीआरडीओ मतलब कि डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने एक P seven heavy drop system develop किया है। आप इस पिक्चर को देखिए, इसमें होता क्या है कि हमारे पास I L seventy six aircraft है। ये एयरक्राफ्ट ऊपर से उड़ता हुआ जाएगा और ये नीचे ये जो मिलिट्री स्टोर्स होते हैं ना, मतलब कि उनके जो भी ज़रूरतमंद चीज़ें होती हैं, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर एक कुछ जीप टाइप का है और भी नीचे बहुत सारे सामान हैं, इन सबको ऊपर हवा में उनको ड्रॉप कर देगा नीचे, ये पैराशूट की मदद से नीचे लैंड कर जाएंगे। तो ये स्पेशलाइज्ड पैराशूट सिस्टम्स होते हैं और इनमें नीचे आप देख रहे हो ये प्लेटफॉर्म लगा हुआ है। ये प्लेटफॉर्म स्टील का हो सकता है या फिर कुछ हैवी मेटल का होगा, जिसका वेट पूरा का पूरा इन सब का वेट लगभग लगभग सात टन का होता है और ये पैराशूट की मदद से ये नीचे इनको ड्रॉप कर दिया जाता है। इसी के ऊपर P seven heavy drop system का निर्माण किया गया है। इसमें इस पैराशूट सिस्टम में मल्टी स्टेज सिस्टम होते हैं, जैसे कि पांच कैनोपीज होती हैं और इसमें पांच ब्रेक शूट्स होते हैं, दो ऑक्सिलरी शूट्स होते हैं। इस तरीके से कुछ ब्रेक मैकेनिज्म्स भी लगाए गए हैं जिससे कि वो आराम से लैंड करे। ये 100% इंडिजिनस रिसोर्सेज से बना हुआ है और इंडियन आर्मी में इसको इंडक्ट कर दिया गया है। अगला आर्टिकल हमारा फाइव स्टार विलेज स्कीम से रिलेटेड है।
इसमें जो हमारे भारतीय डाक होते हैं, डाकिया डाक लाया, ये गाना कुछ चंद गांवों तक नहीं पहुंच पाता है या फिर केवल गाना ही पहुंचता है, डाकिया लोग नहीं पहुंच पाते हैं। तो ऐसे यूनिवर्सल कवरेज के लिए ये five star village scheme launch किया गया है। इसके अंतर्गत क्या होगा कि ऐसे रूरल एरियाज जहां पर अभी ये भारतीय डाक का इन्वॉल्वमेंट नहीं है या फिर वो वहां तक नहीं पहुंच पाते हैं, या फिर बहुत बार ऐसा होता है कि पब्लिक अवेयरनेस की कमी होती है। भारतीय डाक मतलब कि इंडियन पोस्ट के अंदर बहुत सारे पोस्टल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज देने की बात की जाती है, जिसका अवेयरनेस इन लोग के पास नहीं होता है जो वहाँ की जनता होती है। तो इस गैप को भरने के लिए फाइव स्टार विलेज स्कीम लगाया जा रहा है। इसमें क्या होगा कि जितने भी पोस्टल प्रोडक्ट्स और सर्विसेज होते हैं उनको हर एक गांव तक पहुंचाने की बात होगी, मार्केट करने की बात होगी। इसमें एक वन स्टॉप शॉप बनाने की बात हो रही है। जो भी ब्रांच होंगे ना ये पोस्ट ऑफिसेस के, उसके अंतर्गत क्या किया जाएगा कि जितने भी bank accounts, saving bank accounts बनते हैं या फिर रिकरेंट डिपॉजिट अकाउंट बनते हैं, एनएससी, केवीपी सर्टिफिकेट्स बनता है, या फिर सुकन्या समृद्धि अकाउंट खोलने की बात होती है, पीपीएफ अकाउंट खोलने की बात होती है, पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट खोलने की बात होती है, पोस्ट पेमेंट बैंक अकाउंट खोलने की बात हो रही है। इसके अलावा इंश्योरेंस से रिलेटेड सारी पॉलिसीज, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना अकाउंट, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना अकाउंट, इन सब के लिए इंफॉर्मेशन प्रोवाइड की जाएगी। अब इसमें क्या किया गया है कि सबको रिस्पॉन्सिबिलिटीज बांट दी गई है। जैसे कि एक टीम बनाई गई है पांच ग्रामीण डाक सेवक की, जो कि पूरे गांव में इस चीज़ को मार्केट करेंगे, जितने भी इंश्योरेंस स्कीम, सेविंग स्कीम, जितने ऐसे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं, और साथ ही साथ जो ब्रांच का पोस्ट मास्टर होगा वो इस पूरे टीम को हेड करेगा। फिलहाल अभी के लिए ये five star village scheme pilot basis पर महाराष्ट्र में इंप्लीमेंट किया गया है। बाद में इस स्कीम को पूरे देश भर में लागू कर दिया जाएगा। अगला आर्टिकल हमारा प्रोजेक्ट 17A से रिलेटेड है। इस प्रोजेक्ट के अंदर हम लोग नीलगिरी क्लास फ्रिगेट्स को बनाते हैं। प्रोजेक्ट 17A project 17 का फॉलो अप है, जिसके अंदर हम लोग शिवालिक क्लास फ्रिगेट्स बनाते थे। 17A के अंदर ये हाल फिलहाल में न्यूज़ में इसलिए रहा क्योंकि इस पूरे प्रोजेक्ट का जो तीसरा शिप है उसको बनाने की प्रोसेस को स्टार्ट कर दिया गया है। ये स्टील्थ फ्रिगेट्स बनाते हैं। स्टील्थ का मतलब ये होता है कि इसमें छुपने की क्षमता होती है, मतलब है कि आप डिटेक्ट नहीं हो पाओगे। किसी ने अगर रेडार से आपको डिटेक्ट करने की कोशिश की तो बहुत ज़्यादा डिटेक्ट नहीं किया जा सकता। फ्रिगेट्स जो होते हैं वो वॉरशिप्स जैसे होते हैं, मतलब कि ये लड़ाई के लिए काम आते हैं। ये पूरा 17A जो है ये इंडिजिनियसली डेवलप्ड स्टील के साथ फिट किया जाने वाला ये स्टील्थ फ्रिगेट बनेगा। अब इसमें क्या होगा कि जो ये प्रोजेक्ट 17A है इसको इंटीग्रेटेड कंस्ट्रक्शन के अंदर में, जो कि एक प्रकार का मॉडर्न टेक्नोलॉजी है आज का, उसके तरीके से बनाया जा रहा है। जो बाकी के वॉरशिप्स होते हैं ना वो अलग तरीके से बनते हैं। ये जो इंटीग्रेटेड कंस्ट्रक्शन के अंदर में आता है इसमें क्या होते हैं, हमारे पास अलग अलग ब्लॉक्स होते हैं।
इनको हम बाद में ज्वाइन कर देते हैं बस। तो मल्टीपल स्टेजेस में हम इनके काम को स्टार्ट करते हैं और बाद में इनको जोड़ देते हैं, तो जल्दी बनते हैं ये। तो इसीलिए ये थोड़ा अलग मॉडर्न टेक्नोलॉजी है जिसके, जिससे हम लोग प्रोजेक्ट 17 ए के शिप्स को बनाने का अंजाम दे रहे हैं। अब जाहिर सी बात है जब ये बन जाएगा तो हमारा कॉम्बैट कैपेसिटी जो है वो Indian fleet, Indian naval fleet का बढ़ जाएगा। हमारा अगला article IEP ecological threat register से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में Institute for Economics and Peace ने एक इंडेक्स रिलीज किया है ग्लोबल टेररिज्म एंड पीस से रिलेटेड। इस इंडेक्स में ये बताया जा रहा है कि 31 कंट्रीज में रहने वाले जो 1.2 बिलियन लोग हैं इनको इकोलॉजिकल थ्रेट से झेलना पड़ेगा आगे आने वाले समय में। जो आज की स्थिति है फ्रेश वाटर के अवेलेबिलिटी से, आज के 50 साल पहले जो भी फ्रेश वाटर की अवेलेबिलिटी थी उसको अगर आज के समय से कंपेयर किया जाए तो 60% कम ऐसे फ्रेश वाटर अवेलेबल हैं। साथ ही साथ 2050 तक आते आते, 2050 तक आते आते फूड के लिए जो डिमांड है वो 50% तक बढ़ जाएगा और साथ ही साथ इन सब के क्लाइमेट क्राइसिस भी फ्रिक्वेंटली आने लगेंगे। इसी रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि ऐसे 40 लीस्ट पीसफुल कंट्रीज होंगे जहां पर नेचुरल डिजास्टर खूब सारा आने लगेगा, खाने और पीने की शॉर्टेजेस बनने लगेगी, ऐसे थ्रेट्स की जो फ्रिक्वेंसी है वो बढ़ जाएगी। टोटल 157 कंट्रीज जितना इन्होंने एक्सेस किया उसमें से इन्होंने ये बताया कि 141 ऐसी कंट्रीज होंगी जिसमें 2050 तक आते आते कम से कम एक इकोलॉजिकल थ्रेट तो देख लिया होगा। सबसे ज़्यादा जो झेलने वाले लोग होंगे इकोलॉजिकल थ्रेट का वो सब सहारन अफ्रीका, साउथ एशिया और मिडिल ईस्ट और नॉर्थ अफ्रीका वाले कंट्रीज होंगे। साथ ही साथ इंडिया और चाइना में वाटर स्कारसिटी आ जाएगा। इन्होंने ये बताया कि माइग्रेशन के नाम पर पाकिस्तान सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ पीपल को माइग्रेट, माइग्रेशन में देखेगा। इसके अलावा इथियोपिया और ईरान भी मास माइग्रेशन के रिस्क से के साथ झेलेंगे। इसी चीज़ को यहाँ पर पिक्टोरियल ग्राफ में रिप्रेजेंट किया गया है कि ये एक पॉपुलेशन का बात करें और ये ईयर की बात करें तो माइग्रेशन कितना होगा। अगर हम नेचुरल डिजास्टर्स के थ्रू डिस्प्लेसमेंट देखें तो ये ऑरेंज कलर वाला है। साथ ही साथ अगर हम लोग आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट के हिसाब से देखें तो ये ब्लू वाला कैटेगरी जो है ये आपको बता रहा है कि कितना पॉपुलेशन डिस्प्लेस कर जाएगा। अगला आर्टिकल हमारा जिज्ञासा प्रोग्राम से रिलेटेड है। हाल फिलहाल में कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए सी एस I R सिमेरी ने एक वेबिनार कंडक्ट किया था कि हम लोग कैसे साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशंस के थ्रू कोविड नाइन्टीन से लड़ सकते हैं। सी एस I R मतलब council of scientific and industrial research ने इसको कंडक्ट किया गया। जिज्ञासा प्रोग्राम की अगर हम बात करें तो ये एक स्टूडेंट साइंटिस्ट कनेक्शन प्रोग्राम है। इसको 2017 से ही स्टार्ट कर दिया गया था। इसमें होता क्या है कि जो भी स्कूल के बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, उनको साइंटिस्ट के साथ एक well planned research laboratory based learning के अंतर्गत में रखा जाता है। साइंटिस्ट इनको पूरा बताते हैं कि स्टूडेंट्स को कि भाई हम लोग कैसे साइंस का यूज़ कर सकते हैं, टेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं ऐसे कोविड नाइन्टीन जैसे चीज़ों को लड़ने के लिए।
अब इसमें अगर हम बात करें कि इसको इंप्लीमेंट कौन करता है तो सी एस I R तो है ही है, साथ ही साथ केंद्रीय विद्यालय संगठन भी इनके साथ कोलैबोरेट करते हैं। बात करें सीमेरी की, मतलब central mechanical engineering research institute, ये एक प्रकार का एकमात्र इंडिया में ऐसा मैकेनिकल इंजीनियरिंग के फील्ड में रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो कि सी एस I R के लेबोरेटरी को कॉन्स्टिट्यूट करता है। इसको 1958 में स्टैब्लिश किया गया था और ये एक प्रकार का public engineering research and development institution है जिसको वेस्ट बंगाल के दुर्गापुर जगह पर स्टैब्लिश किया गया है। बात करते हैं क्विक रिवीजन की, फटाफट से देखते हैं। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना कौन से मिनिस्ट्री के अंदर है? तो मिनिस्ट्री ऑफ एनिमल हस्बेंड्री हमने देखा था, तो ये क्या हो जाएगा? फॉल्स हो जाएगा, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में नहीं आता है। सरोद पोर्ट की बात की जा रही है कि ये एक अफोर्डेबल डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म है जो कि मैरीटाइम सेक्टर के सारे डिस्प्यूट्स को आर्बिट्रेटर्स की मदद से रिजॉल्व करने की बात करता है, तो बिल्कुल सही है। W H O South East Asia region के अंदर में मेंबर्स की बात की गई है कि बांग्लादेश है, बिल्कुल है, भूटान है, है इंडिया है, पाकिस्तान नहीं है। देखो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, फॉल्स हो गया ये। फाइव स्टार विलेज स्कीम एक प्रकार का रूरल ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी प्रोग्राम है, नहीं, इसके लिए तो भारत नेट चल रहा है, ये तो पोस्ट ऑफिस वाली बात की गई थी इसमें, तो ये भी फॉल्स हो जाएगा। जिज्ञासा प्रोग्राम की बात की जाए तो ये क्या स्टूडेंट साइंटिस्ट कनेक्ट प्रोग्राम है जिसको 2017 में लॉन्च किया गया था, तो बिल्कुल सही है, ट्रू है ये। तो बस आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.